नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज का ये वीडियो मेरा एक महत्वपूर्ण गोचर को लेकर है। कल 4 मई को शुक्र अपनी राशि बदल रहे हैं। 29 मई तक शुक्र वृषभ राशि में ही रहेंगे। वृषभ उनकी खुद की ही राशि है। मित्रों, ये गोचर बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत की कुंडली भी वृषभ लग्न की है, इसलिए बहुत हद तक शुक्र का ये राशि परिवर्तन राहत देने वाला रहेगा। शुक्र जैसा आप सभी जानते ही हैं, बहुत शुभकारी ग्रह हैं। भौतिक समृद्धि, कला, प्रेम, सौंदर्य, धन, वैभव, संपत्ति, मकान, वाहन आदि का विचार शुक्र से ही किया जाता है। कुंडली में शुक्र की स्थिति जितनी मजबूत होगी, उतना ही वैभवशाली जीवन जातक को प्राप्त होता है। उसे भोग, विलास, रोमांस, ऐश्वर्य के समस्त साधन प्राप्त होते हैं। आर्थिक स्थिति भी बहुत मजबूत रहती है। सुखमय और प्रेममय जीवन को जीता है वह। अब जबकि शुक्र अपनी ही राशि वृषभ में गोचर करेंगे, इसलिए निश्चित रूप से बहुत शानदार फलों की उम्मीद की जा सकती है। कुछ राशियों के लिए तो शुक्र का ये गोचर बहुत ही उत्तम फलों की प्राप्ति करवाएगा। यदि नेटल चार्ट में शुक्र मजबूत है, योगकारी है, तो निश्चित रूप से आपके लिए ये बेहद शानदार वक्त आपके दरवाजे पर आ पहुंचा है। इसका लाभ उठाएं। अब एक एक करके हम जानेंगे सभी राशियों के विषय में कि शुक्र का ये गोचर इन राशियों को कैसे परिणाम देगा। तो शुरुआत करते हैं मेष राशि से। शुक्र का राशि परिवर्तन आपको मिले जुले फल प्रदान करेगा। आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, घर कुटुंब में सुख शांति रहेगी, घर परिवार के साथ वक्त बीतेगा। दाम्पत्य जीवन के लिए थोड़ी सी उलझनों वाला वक्त हो सकता है, थोड़ी दिक्कतें खड़ी हो सकती हैं। कार्य क्षेत्र के लिहाज से अच्छे फल मिलेंगे, बस थोड़ी सी सावधानी से कार्य करने की जरूरत होगी। ये गोचर आपके संचित धन को बढ़ाएगा, भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि करेगा। घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम भी हो सकते हैं। भूमि, मकान, संपत्ति, वाहन आदि की प्राप्ति भी हो सकती है। शिक्षा व संतान की दृष्टि से ये गोचर अच्छा रहने वाला है। इस गोचर के दौरान आपको अपने स्वास्थ्य पर बहुत ध्यान देना होगा। विरोधी पक्ष से भी सतर्क रहें। वैसे तो ये गोचर आपको अनायास धन की प्राप्ति भी करवाएगा। कला, सौंदर्य, व्यापार आदि से जुड़े लोगों के लिए ये गोचर विशेष लाभ पहुंचाएगा। अब बात करेंगे वृषभ राशि की।
आपकी ही राशि में शुक्र का गोचर हो रहा है, इसलिए मन प्रसन्न रहेगा, तनाव के माहौल में कमी आएगी। बस स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखे रहें। ये गोचर प्रेम संबंधों में सफलता देगा, विवाह की संभावना भी प्रबल रहेगी या विवाह पक्का हो सकता है। आर्थिक तरक्की के शानदार योग हैं, अचानक ही अनएक्सपेक्टेड मनी की प्राप्ति होगी। आप अपने व्यक्तित्व से दूसरों को प्रभावित करेंगे, लेकिन अहंकार से बचे रहें। ये गोचर शिक्षा और संतान की दृष्टि से बहुत शानदार रहने वाला है। रोजी रोजगार, नौकरी, कारोबार की दृष्टि से देखें तो बहुत ही सफलताकारी वक्त रहेगा। प्रमोशन, वेतन वृद्धि के योग हैं। थोड़ा सा विरोधी पक्ष से सतर्क रहें। इस गोचर में किसी नई योजना का शुभारंभ हो सकता है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनाए रखें, बहुत ज़्यादा तनाव न लें। सही दिनचर्या व खान पान का भी ध्यान रखें। निश्चित रूप से शानदार समय है, इसका लाभ उठाएँ। और अब बात मिथुन राशि की। बारहवें भाव से शुक्र का गोचर यात्रा के बड़े प्रबल योग बना रहा है। भौतिक सुख साधनों पर खर्च करेंगे। उन विद्यार्थियों के लिए ये गोचर बहुत अच्छा रहेगा जो बाहर जाकर एडमिशन लेना चाहते थे, उन्हें सफलता मिलेगी। विदेश से संबंधित कार्यों में लाभ मिलेगा। इसलिए जो लोग विदेश से संबंधित कोई कार्य करते हैं, व्यापार करते हैं, तो उनके लिए ये लाभकारी समय रहेगा। संतान पक्ष पर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत होगी। कार्य क्षेत्र मजबूत रहेगा, लेकिन कार्य की अधिकता रहेगी। भाग दौड़, अत्यधिक भाग दौड़ आपके तन मन को शिथिल करेगी। खर्चों में बढ़ोतरी होगी। नियंत्रण रखें, वरना आर्थिक बदहाली का भी सामना कर सकते हैं। आर्थिक मामलों में जोखिम न लें, बहुत ज़्यादा किसी पर विश्वास न करें। पेट, नेत्र व गले संबंधी दिक्कतों का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। दाम्पत्य जीवन सामान्य रूप से ठीक-ठाक रहेगा। अहंकार के टकराव से बचे रहें। खान पान का विशेष ध्यान रखें। ध्यान, योग, प्राणायाम में भी कुछ वक्त दें। और अब बात कर्क राशि की। ग्यारहवें भाव से शुक्र का गोचर अच्छे फलों की प्राप्ति कराएगा। आमदनी बढ़ेगी, आय के स्रोत मजबूत होंगे। भौतिक सुख साधनों की दृष्टि से गोचर शानदार रहेगा। घर, मकान, प्रॉपर्टी, वाहन आदि से जुड़े मामलों में सफलता प्राप्त होगी। प्रतिष्ठित व नामवर लोगों से जुड़ाव आपको लाभान्वित करेगा। कार्य क्षेत्र में थोड़ी सावधानी व धैर्य से कार्य करें। बड़े भाई बहनों से लाभ की स्थिति रहेगी। शिक्षा व संतान के लिए स्थिति अच्छी है। रोजी रोजगार, नौकरी, कारोबार में उन्नति व तरक्की के योग हैं। वेतन वृद्धि व पदोन्नति के प्रबल योग हैं। इस गोचर में आप दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनाए रखें, अहंकार पर नियंत्रण रखें। इस गोचर में आप जल्दबाजी व क्रोध से बचकर चलेंगे तो बेहद शानदार गोचर है ये, आपको सभी प्रकार से लाभान्वित करेगा।
और अब बात सिंह राशि की। दशम भाव से शुक्र का गोचर कार्य क्षेत्र के लिए तो बेहद सफलताकारी रहेगा, लेकिन भाग दौड़ और व्यस्तता के कारण मन खिन्न रहेगा। करीबी लोगों से संबंध खराब हो सकते हैं, अतः वाणी और व्यवहार पर बहुत नियंत्रण रखकर चलें, अहंकार से बचें। रोजी रोज़गार, नौकरी कारोबार में प्रतिष्ठा बढ़ेगी, किसी नई योजना को शुरू कर सकते हैं। आर्थिक मामलों में सफलता मिलेगी, आय के स्रोत मज़बूत होंगे। स्वास्थ्य को लेकर भी सतर्क रहें, उच्चाधिकारियों की कृपा दृष्टि प्राप्त होगी, राजनीति में वर्चस्व बढ़ेगा। भूमि, मकान, वाहन आदि का लाभ मिल सकता है। शिक्षा व संतान के लिए बहुत अच्छी स्थिति है। प्रेम संबंध मज़बूत होंगे, दाम्पत्य सुख अच्छा रहेगा। संचित कोष में वृद्धि होगी, भाग्य का पूरा सहयोग मिलेगा आपको। आर्थिक दृष्टि से बेहद लाभकारी समय है, करियर मज़बूत है, किसी नए कार्य को शुरू कर सकते हैं, अच्छा रहेगा, लाभकारी रहेगा। यात्रा से जहाँ तक हो सके तो बचे रहें। और अब बात करेंगे कन्या राशि की। देखिए, शुक्र का नवम भाव से गोचर होना बहुत ही शुभकारी परिणाम लेकर आएगा। ये गोचर बेहद शानदार रहने वाला है, भाग्य में वृद्धि होगी। जो रुकावटें अब तक आ रही थी वे दूर होंगी। पिताजी की कृपा दृष्टि रहेगी, दूरस्थ क्षेत्रों की यात्रा करने के योग बनेंगे जो कि लाभकारी रहेंगे। धर्म अध्यात्म के क्रियाकलापों में भी रुचि जागृत होगी, आर्थिक स्थिति मज़बूत होगी, अनायास धन प्राप्ति के योग हैं, भौतिक सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। शिक्षा व संतान के लिए भी ये समय बहुत अच्छा रहेगा, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। इस गोचर में आपको उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, उनका लाभ उठाएँ। लोगों का, मित्रों का खूब सहयोग मिलेगा आपको। रोजी रोज़गार, नौकरी, व्यापार, कारोबार सभी में तरक्की के योग हैं। उम्मीद से ज़्यादा आपको प्राप्त होगा। इंक्रीमेंट और प्रमोशन के प्रबल योग हैं, व्यापार में विस्तार के योग हैं और ये कालखंड राजनीति से जुड़े लोगों के लिए तो बेहद ही सफलताकारी रहेगा। आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। विदेश जाने के इच्छुक लोगों के लिए बहुत अनुकूल समय है। माँ लक्ष्मी व श्री गणेश जी की अगर पूजा आराधना इस कालखंड में आप करें तो बेहद सफलताकारी रहेगी। मित्रों, इसी के साथ अब वाणी को विराम दूँगा। मिलेंगे अगले वीडियो में शेष राशियों के फलों के साथ। तब तक आप सभी को जय जय सिया राम। नमस्कार।